Hello everyone, good morning to all. I am Pooja और आज हम डिस्कस कर रहे हैं ट्वेंटी ऑफ जुलाई के current affairs. Twenty of July को ट्वेंटी ऑफ जुलाई को एक बहुत इंपॉर्टेंट डे हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, which is international chess day. हर साल 20 जुलाई को हम इंटरनेशनल चेस डे सेलिब्रेट करते हैं क्योंकि इस दिन फिडे का फॉर्मेशन हुआ था, जो हमारा इंटरनेशनल चेस फेडरेशन है जिसको जनरली हम फिडे कहते हैं, उसका फॉर्मेशन ट्वेंटी ऑफ जुलाई को हुआ था 1924 में पेरिस फ्रांस में, बट इसका हेड ऑफिस आपको स्विट्जरलैंड में देखने को मिलता है। ठीक है, 1996 में इस दिन की शुरुआत यूनेस्को ने की थी। तो इंटरनेशनल चेस डे की शुरुआत किसने की है? यूनेस्को ने की है, 1996 में की है। क्यों की है? क्योंकि इस दिन इंटरनेशनल चेस फेडरेशन का फॉर्मेशन हुआ था ट्वेंटी ऑफ जुलाई 1924 को और इसका हेड ऑफिस आपको स्विट्जरलैंड में देखने को मिलेगा। ये जो फिडे है ये एक इंटरनेशनल बॉडी है जो अलग-अलग कंट्रीज़ की अलग-अलग कंट्रीज़ की जो बॉडीज़ हैं, चेस बॉडीज़, उनको आपस में कनेक्ट करती है और कई सारे टूर्नामेंट्स को कंडक्ट कराने का काम ही करती है। फिडे को इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने रिकॉग्नाइज किया था 1999, 1999 में। अच्छा, चेस को हम games of games game of kings के नाम से भी जानते हैं। ओके, इसके प्रेसिडेंट है अर्काडी दोबारकोविच। फिडे के प्रेसिडेंट अभी हैं अर्काडी दोबारकोविच। ओके, तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है about the international chess day. अच्छा, मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने आपको साइंस की 6 मंथ की news को कवर कराया है, जिससे आपको आने वाले एग्जाम में काफ़ी मदद मिलेगी। आपको ये वीडियो हमारे प्ले लिस्ट में मिल जाएगा, वहाँ पर आप जाके देख सकते हैं। जनवरी से लेकर जून तक के जो इम्पोर्टेंट हमारे साइंस एंड टेक की news थी वो हमने वहाँ पर कवर की है। ओके, इसके अलावा अगर आज की क्लास का PDF आपको लेना है तो parcham का टेलीग्राम आप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम से आपको current affairs का PDF मिल जाएगा और सेशन पसंद आता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करेंगे। वीडियो के लास्ट में आपको एक क्वेश्चन ऑफ द डे भी मिलेगा जिसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन की। इसके अलावा एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है जो आप सभी को पता है, हम बात कर रहे हैं CA Raftaar के बारे में और 6 मंथ की मैगजीन के बारे में। ये दोनों प्रोडक्ट अवेलेबल है parcham classes डॉट इन हमारी Website पे। आप इन प्रोडक्ट को वहाँ से देख भी सकते हैं और परचेज भी कर सकते हैं, जो आने वाली तैयारी में आपकी मदद करेगा। अभी मैंने जो SSC CGL के पेपर हो रहे हैं उनका रिव्यू देखा, पेपर एनालिसिस को देखा है मैंने, और अभी आने वाले समय में आपको आपके जो SSC MTS के भी पेपर हैं। तो यहाँ पर एक टॉपिक मैंने देखा था जो हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ है ना, तो नेबरिंग कंट्री के एनिमल या फिर फ्रूट एंड फ्लैग से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछे गए थे, करेंसी से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो एक वीडियो ऋचा मैम ने डाला हुआ था नेबरिंग कंट्री के स्टैटिक के ऊपर, तो आप उस वीडियो को प्लेलिस्ट में सर्च करके एक बार देख लीजिएगा।
हमारे जितने भी पड़ोसी राज्य हैं उनका national animal, national flower, national fruit क्या है, तो उसके बारे में क्वेश्चन एग्जाम में बन रहे हैं, उसे आप देख लेंगे। ओके है। सो, सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर हेनले पासपोर्ट इंडेक्स के बारे में। Henley passport index recently release किया गया है और भारत की रैंकिंग इंप्रूव हुई है फाइव पोजीशन से। लास्ट क्वार्टर में जो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स आया था उसमें भारत की रैंकिंग 85 नंबर की थी और इस बार जो इंडेक्स आया है इसमें भारत की रैंकिंग 80 नंबर पे है। भारत की रैंकिंग क्या है? एटीथ पोजीशन पे है। तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स को हेनले एंड पार्टनर्स के द्वारा पब्लिश किया गया है। वर्ल्ड का मोस्ट पावरफुल पासपोर्ट बन गया है सिंगापुर का पासपोर्ट। सिंगापुर का पासपोर्ट जो है वर्ल्ड का मोस्ट पावरफुल पासपोर्ट है और 192 कंट्री में इन्हें वीज़ा फ्री एक्सेस है। अगर भारत की बात करते हैं तो भारत की रैंकिंग, भारत के पासपोर्ट की रैंकिंग एटीथ नंबर पे है और ये अपनी पोजीशन को टोगो एंड सेनेगल के साथ शेयर करता है। मतलब 80वें स्थान पे टोगो, सेनेगल और भारत तीनों हैं और ये कंट्रीज जो है वो 57 नेशन में वीज़ा फ्री ट्रेवल कर सकती हैं। सेकंड नंबर पे है जर्मनी, इटली एंड स्पेन, ये लोग सेकंड पोजीशन पे हैं। एंड थर्ड नंबर पे पहुंचा है जापान। हमेशा आप लोग देखते होंगे कि हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में जापान ऑलमोस्ट फर्स्ट नंबर पे रहता है, लेकिन इस क्वार्टर का जो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स आया है उसमें सिंगापुर ने टॉप किया और जापान की जो रैंकिंग है वो थर्ड नंबर पे है और ये अपनी पोजीशन को शेयर करता है सिक्स अदर नेशंस के साथ, जैसे Austria, Finland, France, Luxembourg, South Korea and Sweden. ये लोग 189 डेस्टिनेशन में वीज़ा फ्री ट्रेवल कर सकते हैं। अगर हम अपने पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान की रैंकिंग हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में कितनी है? 100 पोजीशन पे है, सौवें स्थान पे है और इसे 33 कंट्रीज में वीज़ा फ्री एक्सेस है। ओके है। चलिए अगली बात करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, ये है सात्विक साईराज जो कि बैडमिंटन खेलते हैं, हम सभी को पता है, और इनका नाम आया है Guinness world book of record में शामिल किया गया है क्योंकि इन्होंने 565 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से शॉट लगाया है, तो इसलिए इनका नाम आया है। आइए पूरी news को हम समझेंगे। Indian shuttler sets Guinness world record for the fastest badminton shot. तो इन्होंने सबसे फास्ट बैडमिंटन शॉट लगाया है। इनका नाम है सात्विक साईराज और इनका नाम Guinness world book of record में शामिल किया गया है। ये फास्टेस्ट शॉट लगाने वाले मेल प्लेयर बन गए हैं बैडमिंटन में और इन्होंने ये जो शॉट लगाया वो 565 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से इस शॉट को लगाया है। इन्होंने मलेशिया के प्लेयर हैं, बैडमिंटन प्लेयर, जिन्होंने 2013 में एक रिकॉर्ड बनाया था, जिनका नाम है तैन बून ह्योंग। ये मलेशियन प्लेयर है, बैडमिंटन खिलाड़ी है। इन्होंने 2013 में एक रिकॉर्ड बनाया था 493 किलोमीटर पर आवर का शॉट लगाने का। तो उनके रिकॉर्ड को सात्विक साईराज ने ब्रेक कर दिया है, तोड़ दिया है और अपना नाम रजिस्टर करा लिया है Guinness world book of record में। स्पीड याद रखेंगे 565 किलोमीटर पर आवर। ये तो होगा मेल प्लेयर के बारे में जिन्होंने रिकॉर्ड बनाया है। अगर मैं फीमेल प्लेयर के बारे में बात करूं तो बैडमिंटन में फीमेल प्लेयर ने रिकॉर्ड बनाया है, मलेशिया की है, जिनका नाम है तैन पर्ली।
टेन पर्ली, इन्होंने Guinness world book of record में शामिल किया अपना नाम और फास्टेस्ट फीमेल बैडमिंटन, अ, बन गए, प्लेयर बन गई हैं जिन्होंने हिट किया था 438 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। यहाँ पर 565 है, यहाँ पे 438 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। इसके अलावा ये जो, अ, सात्विक साईराज है, इनके जो पार्टनर हैं, जब भी ये डुअल खेलते हैं तो इनके जो पार्टनर है उनका नाम है चिराग शेट्टी। आप सभी को पता है सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने ये केवल और केवल एकमात्र ऐसा डुअल पेयर है हमारे भारत का जिन्होंने men's double pair from India to win the B W F world tour 1000, इन्होंने B W F world ranking top 10 में भी अपनी जगह बनाई है। यहाँ पर ये जो पूरा रिकॉर्ड ब्रेकिंग, अ, टूर्नामेंट कंडक्ट किया गया था, ये कहाँ पे किया गया था? योनेक्स फैक्ट्री में, जापान में। ओके, चलिए अगली बात करते हैं एक अवार्ड के बारे में जिसका नाम है एनी अवार्ड। क्या नाम है? Annie award. Annie award basically कोई भी साइंटिस्ट अगर रिसर्च वर्क करता है एनर्जी एंड एनवायरनमेंट की फील्ड में तो उसको ये अवार्ड दिया जाता है। तो हमारे आईआईटी मद्रास के प्रोफेसर को एनी अवार्ड दिया है जो कि एक इंटरनेशनल अवार्ड है। प्रोफे-, professor T Pradeep, professor T Pradeep जो कि आईआईटी मद्रास में प्रोफेसर हैं, इन्हें इंटरनेशनल एनी अवार्ड दिया गया है। ठीक है, क्यों दिया गया है? To discover the advance sustainable and affordable nano scale material for removal of toxic contaminant from water. तो इन्होंने एक सस्टेनेबल और अफोर्डेबल मतलब एक सस्ता नैनो स्केल का एक मटेरियल बनाया है जो कि पानी से प्रदूषक तत्वों को अलग करने का काम करता है। Annie award is considered among the top global honour of the scientist scientific research in energy and environment. ये तीन कैटेगरी में अवार्ड दिया जाता है, energy transition, energy frontier and advance environmental solution के लिए। तो याद रखना है प्रोफेसर टी प्रदीप आईआईटी मद्रास के प्रोफेसर हैं जिन्हें इंटरनेशनल एनी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ओके, अब यहाँ पे देखिए हमारे जो प्रेसिडेंट है द्रौपदी मुर्मू, उन्होंने भूमि सम्मान 2023 भी डिस्ट्रीब्यूट किए हैं। ये पूरा फंक्शन ऑर्गेनाइज किया गया था by union ministry of rural development at Vigyan Bhavan New Delhi में, जहां पर हमारी इंडियन प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने भूमि सम्मान 2023 डिस्ट्रीब्यूट किए हैं। ये जो भूमि सम्मान है वो अलग-अलग स्टेट के सेक्रेटरीट मतलब सचिवालय और डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को दिए गए हैं, जिन्होंने, जिनकी टीम ने, कलेक्टर की टीम ने या फिर स्टेट सेक्रेटरीट की टीम ने अच्छा काम किया है, किसके लिए? Digital India land record modernisation programme के अंतर्गत। मतलब जो पर्टिकुलर राज्य के या डिस्ट्रिक्ट की ज़मीन है उनका प्रॉपर तरीके से डिजिटल रिकॉर्ड बनाया है, उनकी प्रॉपर मैपिंग की है, मतलब अच्छे तरीके से जिन्होंने कंट्रीब्यूट किया है digital India land record modernisation programme में, उन लोगों को भूमि सम्मान 2023 दिया गया है by the union ministry of rural development. कहाँ पर प्रोग्राम हुआ था? विज्ञान भवन नई दिल्ली में हुआ था। इसमें 9 स्टेट के सेक्रेटरीट और 68 डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स को चुना गया है। सबसे ज्यादा जो अवार्ड दिए गए हैं वो ओडिशा राज्य और मध्य प्रदेश को दिए गए हैं।
ठीक है। Officer of the team of total 68 district including the 9 secretariat of Odisha, Madhya Pradesh, Gujarat, Bihar, Assam, Chhattisgarh, Jharkhand, Tripura, West Bengal, इन सभी सचिवालयों को जो है वो भूमि सम्मान दिया गया है। सबसे अधिक अवार्ड कहाँ पे गए हैं? उड़ीसा राज्य और मध्य प्रदेश राज्य के डिस्ट्रिक्ट को गए हैं। अब आपको करना क्या है, बहुत से बच्चे कमेंट करते हैं क्या ये state pcs के लिए यूजफुल है, ये current affairs आएगा कि नहीं। जितना हम current affairs पढ़ रहे हैं वो सारा का सारा UPSC में भी आएगा, सारे वनडे एग्जाम में भी आएगा और state pcs में भी आएगा। बस स्टेट का जब पीएससी आप दे रहे होते हैं तो आपको एक एडिशनल फैक्ट याद करना होता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में है हरदा डिस्ट्रिक्ट। मध्य प्रदेश में क्या है? हरदा डिस्ट्रिक्ट, जो कि नर्मदापुरम डिवीजन में आती है, उसे भूमि सम्मान अवार्ड 2023 दिया गया। तो अगर मैं मध्य प्रदेश मतलब एमपीपीएससी में अपीयर होती हूँ तो मुझसे पूछा जाएगा कौन सा ऐसा जिला है मध्य प्रदेश का जिसको भूमि सम्मान दिया गया, तो मेरा आंसर होगा हरदा। तो ऐसे ही अगर आपके अपने स्टेट के एग्जाम में अपीयर हो रहा है तो आपके राज्य के किस जिले को ये सम्मान दिया है वो आपको कंपाइल करना होता है। बात समझ में आ रही है? बस इतनी एडिशनल इंफॉर्मेशन स्टेट एग्जाम में ऐड हो जाती है। डन। अब यहाँ पर इस प्रोग्राम के बारे में बात करेंगे, digital India land resource modernisation programme, जो कि union, union ministry of Panchayati Raj ने शुरू किया था 2008 में। कब शुरू किया गया था ये वाला प्रोग्राम? 2008 में किया गया था, जिसका मकसद लैंड रिकॉर्ड को डिजिटल करना था, मॉडर्नाइजेशन करना था लैंड रिकॉर्ड मैनेजमेंट को, जो लैंड प्रॉपर्टी के डिस्प्यूट्स हैं उनको सॉल्व करना था, ट्रांसपेरेंसी को इंक्रीज करना था। कभी दो पार्टीज के बीच में डिस्प्यूट होता है जमीन को लेके तो हाथापाई ना हो, ये रिकॉर्ड अगर डिजिटल फॉर्म में होंगे तो आसानी से सॉल्यूशन हो जाएगा। ट्रायल COURT बनाना जिससे सॉल्यूशन और जल्दी हमको पता चले। चेंज ऑफ लैंड ऑनरशिप, एक ज़मीन को दूसरे व्यक्ति के नाम पर रजिस्टर करना तो आसानी से वो सारा काम हो सके, इसलिए इस, अ, प्रोग्राम को तैयार किया गया था 2008 में मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज ने। ठीक है, नेक्स्ट है हरेला फेस्टिवल। उत्तराखंड का लोक पर्व है हरेला फेस्टिवल, जो कि सेवनटीन्थ ऑफ जुलाई को सेलिब्रेट किया गया। उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर है Pushkar Singh Dhami. Participated in the program on water conservation organized on the occasion of Harela Festival 2023. दो हज़ार तेरह तेईस का जो हरेला फेस्टिवल सेलिब्रेट हुआ उसके अंतर्गत एक प्रोग्राम रन किया गया था वाटर कंजर्वेशन, मतलब वाटर ऑब्वियसली बात है उसका प्रोटेक्शन करना हमें ज़रूरी है क्योंकि नहीं तो फ्रेश वाटर खत्म हो जाएगा, और वैसे भी बहुत सारी स्टेट में आपको अभी से पानी की क्राइसिस देखने को तो मिलती ही है। तो ये प्रोग्राम आयोजित किया था जिसमें पार्टिसिपेट किया था उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी ने। Harela festival basically happiness, prosperity, environment and nature conservation के ऊपर एक फेस्टिवल है जो basically hill state of Uttarakhand के और हिमाचल प्रदेश के कुछ रीजन्स में सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, अगर हम उत्तराखंड के कैपिटल देखें तो देहरादून विंटर कैपिटल है एंड गैरसैंण जो है वो समर कैपिटल है। गुरमीत सिंह गवर्नर के रूप में काम कर रहे हैं उत्तराखंड स्टेट में।
नेक्स्ट बात करेंगे आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के बारे में। So Andhra Pradesh introduce cashless payment at inter state check post. जैसे कि, अ, जैसे कि मेरा एमपी है, मेरा एमपी फाइव स्टेट के साथ बाउंड्री शेयर करता है। एक तरफ गुजरात है, राजस्थान है, फिर छत्तीसगढ़ है, उत्तर प्रदेश है, महाराष्ट्र है। तो ये एमपी इन पाँच स्टेट के साथ बाउंड्री शेयर कर रहा है। तो एक स्टेट से जब दूसरे स्टेट में आप एंट्री करते हो तो वहां पर आपको क्या मिलता है, एक इंटर स्टेट चेक पोस्ट मिलती है। उस चेक पोस्ट में क्या करना होता है, आपको टैक्स पे करना होता है। कुछ बॉर्डर टैक्स होते हैं, वॉलंटरी टैक्स होते हैं, या फिर टेम्पररी परमिट टैक्स होते हैं। जब आप ट्रक वगैरह को लेके आते हो तो परमिट की जरूरत होती है। तो इस तरीके कई सारे टैक्स होते हैं, इनमें करप्शन बहुत ज़्यादा होता है। तो इन करप्शन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पे आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने कैशलेस पेमेंट की शुरुआत की है। इस तरीके के जो भी टैक्स आपको पे करने हैं, क्यूआर कोड को स्कैन करो और पेमेंट करो, जिससे करप्शन को कम किया जा सके, भ्रष्टाचार को कम किया जा सके। So Andhra Pradesh Transport Department has introduced a UPI payment system at inter-state check post. ठीक है, तो यूपीआई पेमेंट सिस्टम की शुरुआत इंटर स्टेट चेक पोस्ट में की है। अगर आंध्र प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर ये जो पॉलिसी इंप्लीमेंट की जा रही है वो 15 चेक पोस्ट में की जा रही है। 15 चेक पोस्ट में ये पॉलिसी इंप्लीमेंट की जा रही है, जिससे कोई भी बीच में दलाल ना हो, करप्शन को रिड्यूस कर सके और करप्शन फ्री एडमिनिस्ट्रेशन को रन किया जा सके। इसके अंतर्गत पीपल्स को border tax, temporary permit tax, voluntary tax ये सभी स्कैन करके देने होंगे क्यूआर कोड से। अब यहाँ पे जो इंटर स्टेट चेक पोस्ट हैं आंध्र प्रदेश की, वो कर्नाटका, तमिलनाडु, उड़ीसा एंड तेलंगाना के साथ लगी हुई हैं। ओके, अब आंध्र प्रदेश के अगर मुख्यमंत्री देखें सीएम, तो वाई एस जगन मोहन रेड्डी हैं और गवर्नर हैं अब्दुल नाजीर। ठीक है, नेक्स्ट है, अभी देखिए हिमाचल प्रदेश की हालत थोड़ी सी गंभीर हो गई थी। व्यास नदी में पानी का स्तर बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। अ, व्यास रिवर ने कई सारे, कई सारे ब्रिजेस को, रोड को डैमेज कर दिया। इसके अलावा लैंडस्लाइड भी देखी गई हिमाचल प्रदेश में। तो इसका क-, मतलब आप कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा क्लाइमेट चेंज के कारण, अ, आपदाएं, अ, या कह सकते हैं कि डिस्ट्रक्शन हुआ है हिमाचल प्रदेश में। तो हिमाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू, उन्होंने एक वेबसाइट लॉन्च की है, आपदा राहत कोष 2023 वेबसाइट, और उसमें उन्होंने कहा है लोगों से, ये क्यूआर कोड मेंशन किया गया है और कहा है जितनी भी आपकी इच्छा हो, credit card, debit card, net banking, QR code, UPI के जरिए आप डोनेट कर सकते हैं आपदा राहत कोष में हिमाचल प्रदेश में, जिससे हिमाचल प्रदेश में वापस से रिकंस्ट्रक्शन किया जा सके। Okay, system has been integrated with a multiple payment gateway to ensure seamless transaction. अब हिमाचल प्रदेश के बारे में अगर बात करें तो सुखविंदर सिंह सुक्खू तो आपको मुख्यमंत्री मिल ही गए, डिप्टी सी चीफ मिनिस्टर भी हैं यहाँ पे। डिप्टी सीएम कौन है? मुकेश अग्निहोत्री हैं और गवर्नर है शिव प्रताप शुक्ला। हिमाचल प्रदेश की भी दो कैपिटल है, समर कैपिटल शिमला है एंड विंटर कैपिटल धर्मशाला है। ओके, अगली news पढ़ने के पहले कुछ स्टैटिक पॉइंट को हमको कवर करना पड़ेगा जिससे हम उस news को आसानी से समझ सकें। मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ मेकोंग रिवर के बारे में। मेकोंग रिवर जो कि चाइना से यहाँ पे तिब्बत प्लेट्यू के पास से निकलती है और चाइना में बहती हुई आप देख सकते हैं म्यांमार, चाइना से बहती हुई म्यांमार, लाओस, थाईलैंड, कंबोडिया और वियतनाम तक जाती है। तो अगर आपसे पूछा जाए मेकोंग रिवर किन किन कंट्रीज में फ्लो होती है तो आंसर हो जाएगा China, Myanmar, Thailand, Laos, Cambodia and Vietnam. तो आप देख सकते हैं ये जो रिवर है एक ट्रांस बाउंड्री रिवर है, साउथ ईस्ट एशिया की ट्रांस बाउंड्री रिवर है मेकोंग रिवर, जो कई सारी कंट्रीज से बहकर निकलती है। ये वर्ल्ड की ट्वेल्थ नंबर की longest river and seventh longest river है एशिया की। चाइना से म्यांमार, लाओस, थाईलैंड, कंबोडिया और वियतनाम तक जाती है। जब एक नदी इतने सारे देशों से गुजरती तो ऑब्वियसली इसके पानी को लेकर डिस्प्यूट तो होता होगा कि भाई तुमने डैम क्यों बना लिया, तुमने ऐसा क्यों कर लिया। जैसे कि इंडस वाटर ट्रीटी हमने साइन कर रखी है, उसके बाद भी हमारा और पाकिस्तान का डिस्प्यूट चलता ही रहता है। तो यहाँ पर भी एक कमीशन बैठाया गया है, बनाया गया था, जिसका नाम है मेकोंग रिवर कमीशन। इसका मकसद केवल यही है कि किस तरीके से इस वाटर रिसोर्स को, मतलब मेकोंग रिवर के वाटर को शेयर करना है बिटवीन दीज कंट्रीज। ओके, इस मेकोंग रिवर कमीशन के जो मेंबर्स हैं वो कंबोडिया, लाओस, थाईलैंड और वियतनाम है, जिसका हेड ऑफिस आपको लाओस में देखने को मिलता है। इसको 1995, 1995 में मेकोंग रिवर कमीशन को बनाया गया था। ठीक है, इतनी चीजें। अब यहाँ पे मेकोंग रिवर तो यहाँ है, यहाँ पर आपको एक और रिवर देखने को मिलती है भारत में जो है गंगा। तो यहाँ पर एक मीटिंग होती है मेकोंग गंगा कॉपरेशन मीटिंग, और ये ट्वेल्थ नंबर की मीटिंग है जिसको को चेयर किया है हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जयशंकर ने, और चेयर किसके साथ किया है? लाओस के साथ। तो external affair minister S Jaishankar co chair the twelfth Mekong Ganga cooperation MGC meeting in Bangkok. Meeting कहाँ हुई है? बैंकॉक में। और को चेयर किसके साथ किया है? लाओस के साथ। मतलब इंडिया और लाओस ने मिलकर इस मीटिंग को चेयरमैनशिप संभाली है। अब इस मीटिंग में, इस मीटिंग में हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं उन्होंने जोर दिया इम्प्लीमेंट करने के ऊपर। ऑलरेडी इम्प्लीमेंटेशन का काम चल रहा है, कई सारे फेजेस में चल रहा है। Implementation of India Myanmar Thailand trilateral highway, जिसको अभी हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। तो India Myanmar Thailand trilateral highway के ऊपर इन्होंने डिस्कशन किया और कहा कि Mekong Ganga cooperation business council को भी बहुत जल्दी सेटअप किया जाएगा। अगर हम एमजीसी के बारे में बात करते हैं तो एमजीसी में आपको सिक्स कंट्री मिलेंगी। इंडिया और आसियान कंट्रीज के कुछ मेंबर्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अब आप इन कंट्रीज के नाम कैसे याद रख सकते हैं? आपकी ट्रिक है लिम्का टीवी। कौन सी टीवी? एक लिम्का अवार्ड होता है, एक लिम्का कोल्ड ड्रिंक होती है और एक लिम्का टीवी समझ लो। तो लिम्का टीवी जो है वो मेकोंग गंगा कॉर्पोरेशन मीटिंग के मेंबर्स हैं, मतलब एमजीसी के मेंबर्स हैं। इसमें क्या क्या आता है? लाओस, इंडिया, म्यांमार, सी से यहाँ पे कंबोडिया है, चाइना नहीं है, सी ए से कंबोडिया, टी से थाईलैंड और वी ए से वियतनाम। तो इस तरीके से आप उन कंट्रीज के नाम याद रख सकते हैं जो कि एमजीसी के मेंबर हैं। ठीक है, इतनी चीजें।
अब ये जो एमजीसी की मीटिंग होती है, इस मीटिंग में tourism, culture, education, transport, communication कई सारे मुद्दों पे डिस्कशन किया जाता है। बेसिकली प्राइम मिनिस्टर मोदी का जो विजन है ना, इंडिया एक्ट ईस्ट पॉलिसी, उसको ही इम्प्लीमेंट करना इसका उद्देश्य है। क्लियर? अब हम बात करते हैं उस ट्राइलेटरल हाईवे के बारे में, इंडिया, म्यांमार और थाईलैंड। देखो इंडिया न्यू दिल्ली से कनेक्ट होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। ये यहाँ पे देखो न्यू दिल्ली कनेक्ट होगी कहाँ से, मणिपुर से, और फिर मणिपुर से ये हाईवे तैयार होगा कहाँ तक जा रहा है, थाईलैंड तक जा रहा है, म्यांमार से होता हुआ थाईलैंड। तो इसलिए नाम दिया है इसका India Myanmar Thailand trilateral highway. Connectivity को और मजबूत करना, जिससे ट्रेड भी बढ़ेगा। जब तक रोड कनेक्टिविटी नहीं होगी तब तक ट्रेडिंग कैसे ज़्यादा होगी, ठीक है। तो इंडिया म्यांमार थाईलैंड हाईवे एक रीजनल कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट है जो कि लगभग thirty thirteen sixty, one thousand three hundred and sixty kilometre लंबा है, जिसका मकसद है कनेक्ट करना इंडिया को म्यांमार एंड थाईलैंड से। इसे प्रपोज किया था हमारे former prime minister Atal Bihari Vajpayee ने, 2002 में इसे अप्रूव किया गया था और इसके कंस्ट्रक्शन का काम 2012 में शुरू हुआ है। कई सारे फेजेस में काफ़ी लंबा हाईवे है ये, तो काफ़ी सारे फेजेस में इसका काम होना है। तो Ministry of External Affairs in India in collaboration with Myanmar and Thailand is responsible for project implementation with a fund allotted from the Ministry of Finance. तो यहाँ पे इस प्रोजेक्ट को तैयार करने के लिए म्यांमार, थाईलैंड और भारत तीनों फंडिंग कर रहे हैं और भारत की जो फंडिंग आ रही है वो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से, हमारे वित्त मंत्रालय से आ रही है। यहाँ पे भारत का क्या कॉन्ट्रीब्यूशन है हम वो देखेंगे। ये हाईवे देखो मोरे मणिपुर से स्टार्ट होगा जो कि म्यांमार से होता हुआ थाईलैंड जाएगा, ठीक है। मणिपुर से कहाँ तक जाएगा, थाईलैंड से जाएगा, और मणिपुर तो दिल्ली से कनेक्टेड है ही। अब बात करते हैं इंडिया के कंट्रीब्यूशन के बारे में। जो पूरा हाईवे तैयार हो रहा है ना, इसमें 69 ब्रिजेस हैं। इन 69 ब्रिजेस के कंस्ट्रक्शन का काम कौन कर रहा है, भारत करेगा। इसके अलावा इसका contribution 74 kilometre Kalewa Yagi road section में और 70 किलोमीटर का कॉन्ट्रीब्यूशन तामू क्युंगोन कलेवा सेक्शन में होगा म्यांमार में। तो ये भारत का कॉन्ट्रीब्यूशन है। नेक्स्ट बात करते हैं India first transnational power project, मतलब हम पावर एनर्जी प्रोड्यूस कर रहे हैं भारत में और ट्रांसमिशन लाइन के जरिए किसी और कंट्री को पूरी की पूरी इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, 100% इलेक्ट्रिसिटी। ऐसा एक प्रोजेक्ट भारत में रन हो रहा है अडानी ग्रुप के द्वारा। So Adani group commission India first transnational power project. तो गौतम अडानी की मुलाकात होती है बांग्लादेश की पीएम शेख हसीना के साथ और यहाँ पे for full load commencement and the hand over 1600 megawatt ultra super critical Godda power plant. ये गोदा पावर प्लांट आपको झारखंड में देखने को मिलेगा और ये प्रोड्यूस कर रहा है 1600 मेगावाट की इलेक्ट्रिसिटी। ये इलेक्ट्रिसिटी भारत के झारखंड में प्रोड्यूस हो रही है और पूरी इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन लाइन के जरिए किसको जा रही है, ये जाती है बांग्लादेश को, इसलिए इसका नाम रखा है ट्रांसनेशनल पावर प्रोजेक्ट। ठीक है, झारखंड के गोदा में ये जनरेट हो रही है to supply power generated to Bangladesh power development board through a dedicated transmission line. Okay, तो लगभग साढ़े तीन साल में ये प्लांट बन के तैयार हो चुका है। इसका पहला फेज अप्रैल में शुरू हो गया था, सेकंड फेज जून में शुरू हो गया है और ये पूरी पावर कहाँ जा रही है, बांग्लादेश जा रही है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं एक मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज मतलब एमपीएक्स के बारे में। So Indian Indonesian naval ship to conduct joint exercise in Jakarta. तो हमारी दो नेवल शिप हैं जिनका नाम है आईएनएस सह्याद्री और आईएनएस कोलकाता। ये लोग चले गए हैं कहाँ पर? इंडोनेशिया, जकार्ता में, और पार्टिसिपेट कर रहे हैं maritime partnership exercise with the Indonesian navy. INS Sahyadri जो है वो थर्ड इंडिजीनियसली डिजाइन है, मतलब तीसरे नंबर की प्रोजेक्ट 17 की, प्रोजेक्ट 17 की तीसरे नंबर की made in India naval ship है। वहीं आईएनएस कोलकाता जो है वो प्रोजेक्ट 15 ए क्लास की पहली भारत में निर्मित डिस्ट्रॉयर है। और इन दोनों को एमडीएल मतलब आपका Mazagon dock ship builder limited Mumbai ने इन दोनों को तैयार किया है। रिसेंटली आपको पता है कि समुद्र शक्ति एक्सरसाइज भी बायलिटरल एक्सरसाइज इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में कंडक्ट हुई थी साउथ चाइना सी में। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर डिफेंस के सेक्टर में एक और एग्रीमेंट हुआ है, 800 करोड़ रुपए की डील हुई है विद इंडियन आर्मी। तो Ashok Leyland bag order worth rupee 800 crore from Indian army. तो अशोक लेलैंड को भारतीय सेना से 800 करोड़ रुपए का ऑर्डर मिला है। अशोक लेलैंड जो है वो सब्सिडरी है हिंदुजा ग्रुप की। अभी क्या काम करने वाली है, तो ये काम करेगी, अ, स्पेशलाइज्ड व्हीकल्स डिजाइन करने की, to deliver specialised vehicle to the defence sector. कौन से व्हीकल्स हैं? एक है फील्ड आर्टिलरी ट्रैक्टर एफएटी और दूसरा है गन टोइंग व्हीकल। इन दोनों को तैयार कर रहा है अशोक लेलैंड। तैयार होने के बाद किसको दे देगा ये? इंडियन आर्मी को दे देगा। 800 करोड़ रुपए की ये डील साइन हुई है। अंत में बात करेंगे कुछ शॉर्ट news के बारे में। तो शॉर्ट news में सबसे इंपॉर्टेंट news जो आपको बिल्कुल भूलने का नहीं है वो है Asian development bank. Asian development bank ने कहा है कि करंट ईयर, करंट फॉर, अ, जो हमारा फाइनेंशियल ईयर चल रहा है 2023 एंड 24 के लिए भारत की जीडीपी इकोनॉमिक ग्रोथ 6.4% रहेगी, जबकि आने वाला जो नेक्स्ट ईयर होगा 2024 से 25 का, 2022, अ, 4 से 2025 का, उसमें भारत का जो इकोनॉमिक ग्रोथ रहेगा वो 6.7% रहेगा। तो इस साल के लिए 6.4%, नेक्स्ट ईयर के लिए 6.7% है economic growth according to the Asian development bank. ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे देखेंगे लोकल ग्रेजर, ग्रेजर मतलब जो, अ, पशुओं को चरवाने का काम करते हैं, of Tawang region Arunachal Pradesh near Bumla pass. इन्होंने सेलिब्रेट किया चाचिन ग्रेजिंग फेस्टिवल। तो Chachin grazing festival Tawang region Arunachal Pradesh में सेलिब्रेट किया गया। यहाँ पे दो पर्सन है, पहले पर्सन है अरविंद कुमार, इन्हें अपॉइंटमेंट, अ, दी गई है chairman of Uttar Pradesh electricity regulatory commission. So Uttar Pradesh electricity regulatory commission के चेयरमैन बन गए हैं अरविंद कुमार। वहीं cement manufacturing association, cement manufacturing association एक एपेक्स बॉडी है इंडिया के अंदर, ठीक है। तो इसके अगर हम देखें प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं नीरज अखोती, Akhoury. Neeraj Akhoury has been elected as a new president of the cement manufacturing association. Okay, अंत में बात करते हैं हम एमसीक्यू के ऊपर। सो, पहला है which state transport department has introduce a UPI payment system at inter state check post to curb corruption. तो करप्शन को खत्म करने के लिए किस राज्य सरकार के ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने यूपीआई पेमेंट सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया है इंटर स्टेट चेक पोस्ट पे? सो आंसर है Andhra Pradesh. Option number D correct हो जाएगा। आपदा राहत कोष 2023 वेबसाइट किसने लॉन्च की है? आंसर हो जाएगा Himachal Pradesh. Option D is the right answer. Who has been appointed as the first women to lead the Reserve Bank of Australia? Reserve Bank of Australia को लीड करने वाली, मतलब पहली गवर्नर, वीमेन गवर्नर कौन बन गई है? आंसर हो जाएगा Michele Bullock. Option number D is the right answer. Nomadic elephant 2023 जो कि अभी रिसेंटली उलन बटार मंगोलिया में हुई है, इंडिया और मंगोलिया के बीच में होने वाली ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, इसका रिसेंटली कौन सा एडिशन हुआ है? तो आंसर हो जाएगा फिफ्टींथ, पंद्रहवा edition. Option D is the right answer. चलिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एशियन एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 जो कि बैंकॉक थाईलैंड में हुई, मेडल टैली में भारत थर्ड नंबर पे है, भारत को 27 मेडल्स मिले हैं। पूछा जा रहा है कि गोल्ड मेडल कितने मिले हैं, आंसर हो जाएगा सिक्स, सिक्स गोल्ड मेडल यहाँ पर भारत को मिले हैं। Option number B is the right answer. Next है which countries host the, the host Asian countries conference on the traditional medicine. तो कौन सी कंट्री आसियान कंट्रीज की कॉन्फ्रेंस होस्ट करने वाली है ऑन द ट्रेडिशनल मेडिसिन? तो आंसर हो जाएगा India. Option B is the right answer. Operation southern readiness 2023 exercise recently किसने ऑर्गेनाइज की है, कहाँ पर ऑर्गेनाइज हुई है? आंसर हो जाएगा Seychelles. Seychelles. Option number C is the right answer. Which institute has developed the book titled healthy recipe for defence? अभी देखो कुछ समय पहले मैंने बताया था कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और फसाई के बीच में एमओयू साइन हुआ था कि जो मिलेट है, न्यूट्रिशन फूड है, वो आर्म पर्सनल्स को भी दिया जाएगा, और उसी मौके पे इस बुक को भी रिलीज किया गया था, हेल्दी रेसिपी फॉर डिफेंस, और इस बुक को लॉन्च किया था फसाई ने। Option D is the right answer. This is the question of the day. Doctor Mangala Narlikar passed away recently at the age of 80. Who was she? मतलब किस फील्ड से इनका एसोसिएशन था डॉक्टर मंगला का? मैथमेटिशियन थी, पॉलिटिशियन थी, एक्टर थी या फिर सोशल वर्कर थी? जो भी सही आंसर आपको लगता है, लगता नहीं है, सही आंसर देना ही है। कमेंट सेक्शन में आप सही आंसर हमको देंगे। बाकी सारी बातें हम कल के सेशन में कवर करेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye bye.